हाय फ्रेंड्स, बहुत सारे मित्रों के कमेंट आते हैं और जो सपोर्ट मिलता है उससे तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है दोस्तों। लेकिन कुछ मित्रों से मेरी शिकायत भी है और वो ये है दोस्तों कि कुछ मित्र कहते हैं सर आप तो शेयर्स के नाम बता दो बस, हम जाके खरीद लेंगे। अरे भाई ऐसे नहीं होता। यहां पर आपको देखो कुछ भी कर लो लेकिन शेयर मार्केट की नॉलेज गेन करना जरूरी है अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बनना है तो। रोज रिसर्च करिए, रोज मेरे वीडियोस देखिए या थोड़ी अपनी इन्वेस्ट रिसर्च भी करिए। आप देखिए धीरे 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 साल भर में आप इतने स्मार्ट हो जाएंगे कि अच्छे स्टॉक्स को आसानी से पिक कर पाएंगे और लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा पोर्टफोलियो बना पाएंगे। हाय दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे Sagarnomics पे, जो कि टोटली डेडिकेटेड है सीरियस इन्वेस्टर्स के लिए। तो आज हम बात करने वाले दो ऐसे शेयर्स की जो इस टाइम पर अच्छी अपॉर्चुनिटी के तौर पे आपको नजर आ सकते हैं। चलिए देखते हैं वो कौन से दोनों शेयर्स हैं और उनमें क्या अपॉर्चुनिटी है और आपको पोर्टफोलियो में उन्हें शामिल करने से कैसे रिटर्न्स एक्सपेक्ट करने चाहिए। Let's see that. So let's begin Sagarnomics. तो सबसे पहले तो दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सबसे पहला काम आपको करना है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को टन से ऑन कर दीजिए ताकि अगली मेरी जो रिसर्च बेस्ड वीडियो है वो आपसे मिस ना हो जाए कहीं। और दूसरा, वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए क्योंकि मैं बहुत मेहनत से आपके लिए रिसर्च करके कंटेंट लेकर के आता हूं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो पहली कंपनी जिसपे हम जिसकी हम बात कर रहे हैं दोस्तों वो है आपकी स्क्रीन पर और उसका नाम है दोस्तों इजी ट्रिप प्लानर्स। अब आपने ना आप पूछोगे कि साहब ये कंपनी क्यों ली, तो अगर आपको थोड़ा सा अभी का लेटेस्ट वाला सिचुएशन ध्यान हो तो ध्यान है ना, मालदीव्स के साथ में इंडिया की कुछ प्रॉब्लम्स चल रही थी कि वहां पर जो हमारे जो जो मालदीव्स के जो वहां के लोग थे, वहां के जो मिनिस्टर्स थे, उसने हमारे प्राइम मिनिस्टर और हमारे कंट्री के लिए कुछ उल्टी सीधी बातें कही, जिसकी वजह से बहुत सारी बुकिंग्स जो थी वहां पर होने वाली वो कैंसिल हो गई। और अब जो जो ट्रेवलर्स वहां जाना चाहते थे वो अब लक्षद्वीप की तरफ जाना चाह रहे हैं। तो ल, तो ईज माई ट्रिप जो है ये सॉरी जो आपका इजी ट्रिप प्लानर्स है, इसकी खास बात यह कि इसकी कंपनी है ईज माई ट्रिप, ये वेबसाइट है इसकी, और ये ट्रेवल पैकेजेस प्रोवाइड करते हैं। और इन्होंने साफ तौर पे ट्विटर पे आके इनके सीईओ ने कह दिया है कि हम देश का सम्मान करते हैं, इसलिए हम मालदीव्स की बुकिंग्स को अपने प्लेटफॉर्म से कैंसिल कर रहे हैं। सो, दोस्तों इससे एक देश भर में एक इनके प्रति एक अच्छा पॉजिटिव मैसेज गया है और कहीं ना कहीं इनके शेयर प्राइस में आने वाले दिनों में आपको जरूर इसका फायदा मिलेगा, क्योंकि लोग जो मेक माई ट्रिप पर बुक करवा रहे थे हो सकता है वो इजी ट्रिप प्लानर की तरफ धीरे धीरे शिफ्ट होना शुरू हो जाए। तो ये एक अपॉर्चुनिटी है। साथ में कंपनी के बाकी नंबर्स पे भी नजर डालते हैं। सो, यहां ना सिर्फ न्यूज ही नहीं देखनी होती, फंडामेंटल्स भी देखना जरूरी होता है। तो यहां पहले देखिए आप कंपनी के फंडामेंटल्स। तो जाहिर सी बात है कि ये ईज माई ट्रिप के नाम से इनकी वेबसाइट है जिस पर ये बहुत सारे holiday packages, rail ticket, flight ticket और टैक्सी वगैरह सब प्रोवाइड करते हैं। आपने भी शायद कभी कोई बुक करवाई होगी इनसे, तो आपको आ, अगर नहीं करवाई है तो आप इनकी वेबसाइट देखिए। ये दोस्तों इनकी वेबसाइट है आपके स्क्रीन के ऊपर, ईज माई ट्रिप, और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल मेक माई ट्रिप की ही तरह से है, बट ये प्योरली इंडियन कंपनी है और ये इंडियन पैकेजेस ही इन्होंने बनाए। तो यहां से देखिए आप कि वो जो मालदीव का पैकेज था वो बिल्कुल गायब हो चुका है। चलिए यहां पर हम बात करें इसके नंबर्स की, तो 7,800 करोड़ रुपए की कंपनी है दोस्तों, इतनी टर्नओवर है इसकी, और अभी बयालीस, अभी देखिए 44 रुपए के अंदर अंदर चल रही है प्राइस। सो कंपेरेटिवली हर इन्वेस्टर करीब करीब अफोर्ड कर सकता है। 0.21% की डिविडेंड यील्ड है, और डिविडेंड हालांकि ई कॉमर्स में जो कंपनीज होती है उनको डिविडेंड के लिए गुंजाइश कम होती है, बट दोस्तों रिटर्न ऑन इक्विटी देखिए 46.9%, ये काफी अच्छा नंबर है। और अगर आप सेल्स की ग्रोथ देखें 33%, उसके मुकाबले में 3 गुना यानी 103% प्रॉफिट इनका बढ़ा है। तो अब आप ये समझ सकते हैं प्रॉफिट ज्यादा तेजी से बढ़ रहा है, यानी इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो हॉलिडे पैकेजेस बुक कर रहे हैं ना, उनमें इनको मार्जिन अच्छा मिल रहा है। इसके लिए क्या कर रहे हैं कि ये जैसे वॉल्यूम बढ़ता है ना बिजनेस का, वैसे वैसे अच्छी डील्स मिलती है। मान लीजिए आज आप एक, एक ट्रेवल कंपनी है और किसी होटल में मान लीजिए 5 रूम्स बुक करवाते हैं अपने गेस्ट्स के लिए, अपने कस्टमर्स के लिए, तो आपको सपोज करिए होटल वाला 20% डिस्काउंट देता है, लेकिन आप वहीं पे 50 कमरे बुक करवाते हैं तो दोस्तों आपको बल्क डील मिलती है, और बल्क डील में हो सकता है आपको 50% डिस्काउंट मिल जाए। तो ये जो एक्स्ट्रा 30% है ना, उसमें से कंपनी 15%, 10-15% कस्टमर्स को ट्रांसफर कर देती है, तो उनको भी जो उनको जो पैकेज है वो सस्ता मिल जाता है, प्लस कंपनी का जो बचा हुआ पैसा है उसमें उसका प्रॉफिट बढ़ जाता है। इस तरीके की चीजों से दोस्तों जब बिजनेस बढ़ता है तो उसमें प्रॉफिटेबिलिटी हाई होती है। और यहां पर आप देख सकते हो कि कुछ कुछ ऐसा ही आप ईज माई ट्रिप में भी देख सकते हो। अब आप ये देखिए कि इसमें प्रमोटर की होल्डिंग 65.5% है, जो बिल्कुल ठीक है। प्लेजिंग बिल्कुल जीरो है, तो पूरा कंट्रोल प्रमोटर के पास में ही है। और आप ये देखेंगे कि ग्राम नंबर 8.5 है, उसके मुकाबले में 44, यानी थोड़ी सी प्राइस ओवर प्राइस्ड है, लेकिन फिर भी करीब करीब ठीक है दोस्तों, ऐसा कोई बहुत हैवी प्राइस भी नहीं है। अगर आप इसके नंबर्स पे नजर डालें तो यहां देखिए इसका कंपटीशन तो किससे है, यात्रा ऑनलाइन से है, जो इससे काफी छोटी रह गई है, जबकि मेरे हिसाब से पहले तो यात्रा ही चलती थी ज्यादा। ये इनके नंबर्स हैं, 10 करोड़ सितंबर 2020 में थे, ये इनका सेल्स थी, और आज हो गई है दोस्तों 2023 में 102 करोड़, यानी सिर्फ और सिर्फ 3 साल में 10x कितनी हो गई जी, 10 गुना सेल्स हो चुकी है। तो कुछ तो कंपनी अच्छा कर रही है। प्रॉफिट की बात करें तो 6 करोड़ था और अभी प्रॉफिट हो गया लगभग ये 26 करोड़, तो जुलाई जून तक था और अब ये 51 करोड़ अभी लेटेस्ट उसमें है, तो ये भी काफी बड़ा है। अब इसके अगर आप नजर डालो तो देखिए कंपनी क्योंकि ईपीएस धीरे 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 बढ़ाने की कोशिश कर रही है, बीच में थोड़ा सा हिचकोले भी आते हैं, बट ओवरऑल अगर आप नेट प्रॉफिट की बात करो तो एक करोड़ था पहले और अभी ये हो चुका है 150 करोड़ के आसपास, 147 करोड़। सो आप साफ तौर पे देख सकते हैं कंपनी एक अच्छा खासा प्रॉफिट मार्जिन ग्रो करती हुई नजर आ रही है। अब इसके जरा टेक्निकल्स पे नजर डालो तो ईज माई ट्रिप के दोस्तों, क्योंकि अभी ये कुछ टाइम पहले ही लिस्ट हुई है, 2021 के बाद में ही लिस्ट हुई है, तो जब से लिस्ट हुई है तब से ये प्रॉफिटेबल रिटर्न देती आ रही है इन्वेस्टर्स को। और अगर आप यहां ध्यान दें तो यहां पे ना एक थोड़ा कंसोलिडेशन का दौर शुरू हुआ है, बट लेटेस्ट अगर आप बात करो तो यहां वापस से ग्रीन कैंडल्स बन रही है और ये मंथली चार्ट है। मंथली चार्ट पे ग्रीन कैंडल्स बनने का मतलब है कि लॉन्ग टर्म जो ट्रेंड है वो पॉजिटिव नजर आ रहा है और इसलिए कंपनी दोस्तों आसानी से ये वाला लेवल जिस दिन तोड़ देगी करीब करीब ये साठ रुपए से ऊपर करीब करीब हो जाएगी, या मैं कहूंगा ये लाइफ टाइम हाई जो है ये सेवेंटी से ऊपर अगर क्रॉस कर जाती है तो फिर दोस्तों ये सौ रुपए तक आसानी से जाती हुई आपको नजर आएगी। हो सकता है आने वाले टाइम में आपको ये मल्टीबैगर रिटर्न बनती हुई भी कंपनी दिख जाए। इसके कॉर्पोरेट एक्शंस पे नजर डालें तो यहां देखिए कि इसमें इसने दोस्तों हालांकि कंपनी नई है लेकिन फिर भी प्रॉफिट देने की इसने कोशिश की है। और ये देखिए आपकी स्क्रीन पर इसने दोस्तों आ, ये सॉरी डिविडेंड देने की कोशिश की है। तो पहले देखिए इन्होंने दो रुपए का डिविडेंड दिया, फिर एक रुपए का डिविडेंड दिया, फिर इन्होंने जीरो पॉइंट टेन, देखो कितना डिविडेंड देता है वो एक अलग चीज है, लेकिन हमारे जैसे ऐसे कहते हैं ना कि आप किसी को दान दीजिए या कुछ भी तो श्रद्धा अनुसार दीजिए, तो ये श्रद्धा अनुसार तो अच्छा कर ही रहे ना भाई, नहीं देने से अच्छा है कि जो प्रॉफिट है उसमें से थोड़ा सा दें, इससे इनकी नियत का पता पड़ता है कि नियत इनकी साफ है। नेक्स्ट बात करते हैं दूसरी कंपनी दोस्तों, वो है ट्राइडेंट लिमिटेड। इस पे हमने अलग से वीडियो पहले भी बनाया हुआ है, लेकिन ट्राइडेंट लिमिटेड की खास बात क्या है वो ये है कि ये भी सौ रुपए से कम में अवेलेबल है, यानी मैं तो कहूंगा कि पचास रुपए से कम में अवेलेबल है दोनों कंपनीज। तो मेरे जो मित्र कहते थे सर सस्ती कंपनी बताओ, सस्ती कंपनी बताओ, तो भाई दोनों ही कंपनियां मैंने सस्ती बताई है आपको। साथ में देखो तेईस हजार की करोड़ की मार्केट कैप है और अगर आप बात करो डिविडेंड यील्ड 0.77 है, स्टॉक का पी बावन है, बताओ आप, इंडस्ट्री का पी छत्तीस है। अब उन लोगों को क्या कहें जो ये कह रहे हैं कि साहब ये तो सस्ती कंपनी है। यार एक बात बताओ, जिसकी कंपनी का स्टॉक का प्राइस टू अर्निंग रेशियो बावन आ रहा है और उसकी प्राइस छियालीस रुपए के आसपास है, मतलब चालीस पैंतालीस रुपए के आसपास की प्राइस, तो वो आपकी नजर में तो Penny Stock है, लेकिन अगर आप एक इन्वेस्टर की नजर से देखोगे कहीं ना कहीं थोड़ा सा ओवरवैल्यूड है। तो ये नंबर्स ना कभी-कभी अगर ढंग से नहीं समझे जाए तो मिसलीडिंग हो सकते हैं। और मैं आपको यकीन से कह रहा हूं, इसमें सिर्फ आप, हम या सामान्य व्यक्ति ही नहीं, रिटेल इन्वेस्टर ही नहीं, बड़े-बड़े फंड मैनेजर्स धोखा खा जाते हैं। और इसलिए जरूरी है कि आप हर बारीकी को ढंग से समझने के लिए पूरा वीडियो देखें, ध्यान से देखें, अगर हो सके तो दो तीन चार बार घुमा के देख लें उसको।
तो आपको इसका फायदा मिलेगा। एक बार की मेहनत है, जिंदगी भर का फायदा है। देखो पैग रेशियो इसका ज्यादा है, इसका पैग रेशियो होना चाहिए था वन के आसपास में, बट थोड़ा सा ओवर है तो थोड़ी सी ओवर रेंज में नजर आ रही है। बट दोस्तों आप ये बाय ऑन डिप्स पर कंसिडर कर सकते हैं। प्राइस अफोर्डेबल है, इसलिए I think it's kind of thing that you can look into. चलिए उसके बाद में अगर हम बात करें तो इसका भी ओवरऑल नंबर इसके डिसेंट है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। नेट प्रॉफिट आप देखो तो एक ठीक ठाक लेवल पे चल रहा है। हिचकोले जरूर आते हैं क्योंकि कंपनी का बिजनेस मॉडल ही इस तरह से है, तो सीजनल इफेक्ट होता है। देखो जो कंपनी सीजनल प्रोडक्ट्स पे काम करती है ना, देखो अब जैसे ये क्या है, टॉवल, बेडशीट, पेपर, केमिकल्स, ये सब, ये क्या होता है आपका कि जैसे दिवाली का टाइम है तो दिवाली के टाइम पे दोस्तों पर्दे, बेडशीट्स ये ज्यादा बिकती है, और वहीं पर अगर मैं मानसून का टाइम लूं तो उस टाइम पर इनकी सेल हो जाती है कम। तो सीजनल इफेक्ट है, लेकिन ओवरऑल कंपनी का प्रॉफिटेबल बिजनेस है, इसमें कोई डाउट नहीं है। जरा इसके टेक्निकल्स पे नजर डालें तो यहां आप देख सकते हो टेक्निकल्स में दोस्तों ये एक तरह से रनअप दिया इसने, पहले बहुत तेज रनअप दिया शुरुआत में, और ये मैं मंथली चार्ट शो कर रहा हूं आपको क्योंकि ईयरली चार्ट पे कई बार एनोमलीज मिल जाती है, पर मंथली चार्ट पे बेटर पिक्चर मिलती है अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो। हाँ, आपको दिन में चार बार बेचना खरीदना है तो फिर तो आप पांच मिनट का चार्ट लगाओ, उसमें वो आपकी आदत में होगा कईयों की में। हालांकि उसमें जितना आप कमाते हो ना उससे ज्यादा ब्रोकरेज और ट्रांजेक्शन टैक्सेस लग जाते हैं, वो कभी देखना स्टेटमेंट खोल के, तब पता पड़ेगा आपको कि आज आपने कमाया है कि गंवाया है। इसलिए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बनोगे तो अच्छी खासी वेल्थ क्रिएशन हो जाएगी लंबे समय में। चलिए यहां देखिए रनअप आपको दिया है इसने इतना जबरदस्त, ठीक है। उसके बाद अभी चल रहा है कंसोलिडेटेड जोन में, और यहां पे दोस्तों इसका ये है इसका आपका रेजिस्टेंस लेवल, तो 65 के आसपास में अगर ये कुछ समय तक रहता है और अगर इसको तोड़ के ऊपर निकल गया ना तो आपको एक लॉन्ग टर्म में फ्लैग पैटर्न के साथ में कहीं ना कहीं आपको एक अपटर्न को अप, जो अप ट्रेंड है ना उसको शो करता हुआ नजर आएगा। प्राइस जा सकती है एट्टी नाइनटीज के आसपास में, लेकिन अगर ये यहां से बाउंस बैक कर गया तो फिर आपको ये नीचे स्तर देखने को मिल जाएंगे इसमें पैंतीस छत्तीस के आसपास के। ये ये इसके ओवरऑल जो है चार्ट है, तो अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ ट्रेंड कर रहा है, तो कंपनी में ट्रेडिंग तो साफ तौर पे हो रही है। जरा इसके कॉर्पोरेट नंबर्स पे नजर डालें तो देखिए अभी आपने देखिए कि इसने डिविडेंड दिया दोस्तों, पहले 36 पैसे का डिविडेंड, 18 पैसे का डिविडेंड, फिर 36 पैसे का, फिर 36 का, फिर 36 पैसे का, फिर 36 पैसे का, अभी 1 जून को 2023 को भी 36 पैसे का। तो आप इससे शेयर से डिविडेंड की बहुत बड़ी इनकम की उम्मीद तो आज नहीं कर सकते, बट कंपनी का बिजनेस मॉडल ऐसा है कि जिसकी डिमांड वर्ल्ड वाइड बनी रहती है हमेशा, तो उसको देखते हुए यहां पर एक मौका बन सकता है। हालांकि दोस्तों मैं आपको यह बता दूं कि यह वीडियो पूरी तरह से, ये डिस्क्लेमर है मेरी तरफ से कि ये पूरी तरह एजुकेशनल वीडियो है और आप स्टॉक मार्केट में कुछ नया सीख करके और अपने आप को एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बना सके उसकी कोशिश है। यहां कोई बाइंग और सेलिंग के रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है हमारी तरफ से, ठीक है दोस्तों। तो आ, उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, और हां दोस्तों वीडियो को लाइक अभी तक नहीं किया तो कर दीजिए, और चैनल पे आप पहली बार आए और सब्सक्राइब नहीं किया तो वो करके बेल आइकन ऑन करिए, वरना अगली बार मैं मेरी वीडियो आपको मिलेगी कैसे। और नेक्स्ट चीज दोस्तों, अच्छी नॉलेज शेयर करने से आपका ज्ञान भी बढ़ता है और आपके मित्र आपके लिए धन्यवाद भी कहेंगे दिल से। तो ऐसे इंफॉर्मेटिव और रिसर्च बेस्ड कंटेंट को शेयर करिए। ये Instagram की रील, ये नाचने गाने, खिखी खकू, उनको तो छोड़ दीजिए आप, उनसे सामने वाले का भी टाइम खराब होता है और आपका भी टाइम खराब होता है। दोस्तों टाइम की कदर करिए और अच्छी चीजें शेयर करिए, दूसरे अपने मित्रों की केयर करिए। अगले वीडियो में दोस्तों जल्दी मिलेंगे। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए, चीजों को समझ करके और आगे बढ़ने के लिए, और साथ में इस वीडियो को लाइक करने के लिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करने के लिए हृदय के गहराइयों से दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। अगले वीडियो में जल्दी मिलते हैं, तब तक जय हिंद।